हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। प्यारे दोस्तों, आज है 5 जनवरी और 5 जनवरी 2024 के haryana current affair इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। दोस्तों, करंट अफेयर तो पढ़ ही रहे हैं, लेकिन मेरा ये ज़रूर कहना है आपको कि ठंड बहुत ज़्यादा है तो थोड़ा अपना ख्याल ज़रूर रखिएगा, क्योंकि आप आने वाले दिनों में ठंड और भी बढ़ने की संभावना है। अभी थोड़ी देर पहले मैं एक न्यूज़पेपर पढ़ रहा था तो उसमें था कि 8-9 जनवरी के आसपास ठंड और ज़्यादा बढ़ सकती है, क्योंकि उस दौरान पश्चिमी विक्षोभ आने की संभावना है और उससे छिटपुट बारिश हो सकती है। और आपको पता है ठंड के दिनों में बारिश होना, इसका मतलब और ठंड तेज हो जाना। तो थोड़ा ख्याल रखिएगा अपना आप लोग और दुबक के रहिएगा, बहुत ज़्यादा बाहर घूमिएगा मत। हाँ, इन दिनों में पढ़ाई अच्छी हो सकती है, रज़ाई में बैठे बैठे अच्छे तरीके से पढ़ाई की जा सकती है। चलिए खैर सेशन की शुरुआत करते हैं हम लोग। और कल आपसे सवाल पूछा था, क्या था कि हरियाणा में नए साल पर कौन सा पोर्टल स्टार्ट किया गया है, तो गुरु पोर्टल स्टार्ट किया गया है, जिसमें एक ही पोर्टल पे मल्टीपल सुविधाएं मिल सकेगी, इसलिए पोर्टल स्टार्ट किया गया है। आधारशिला बैच आप ले सकते हैं, एप्लीकेशन का link star I Q education Telegram channel पे है। हरियाणा के सभी जिलों में यानी कि 22 जिलों में कब से कब तक राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह मनाया जाएगा, यानी कि सभी 22 जिलों के अंदर राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह ये मनाया जाएगा। कब आपका 11 से 17 जनवरी तक। देखो ये लगभग हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। अब आप कहोगे कि ये राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह, इसका क्या मतलब है? इसमें लोगों को अवेयर करवाया जाता है कि सड़क नियमों से रिलेटेड, और ये रोड सेफ्टी से रिलेटेड तो आपको पता है हरियाणा के सीईटी के सिलेबस में भी मेंशन कर दिया था। अच्छी बात है, अ, मुझे बहुत अच्छा लगा। बाकी सब्जेक्ट का तो पता नहीं है, लेकिन इस सब्जेक्ट की वजह से बहुत कुछ सीखने को मिला था इंडिविजुअली। खैर, अ, मेरा पहले से इसमें बहुत इंटरेस्ट था, लेकिन जब ये रोड सेफ्टी को पढ़ाने लगा तो मुझे भी बहुत सारे एक्ट या बहुत सारी चीज़ों को प्रैक्टिकली सीखने को मिला कि हाँ एक्चुअली इनका मतलब ये होता है। और ये ज़रूरी भी होता है कि हम लोग किसी गाड़ी को लेके जा रहे हैं तो हम लोगों को रोड का पता होना चाहिए कि रोड के ऊपर ये येलो लाइन है, ये क्या है, डबल येलो लाइन क्या काम करती है, कट वाली लाइनें क्या करती है। अगर आपको जानना है तो इसके लगभग एक डेढ़ घंटे की वीडियो पड़ी है I think अपने रोड सेफ्टी की यूट्यूब पे, आ, मेरी पढ़ाई हुई कंप्लीट, आप तो उसको देख सकते हैं। बाय नॉलेज आपको पता होना चाहिए। अब तो खैर ये आपके सिलेबस में मैंशन है ये। ये रोड सेफ्टी वीक इसलिए सेलिब्रेट किया जाता है ताकि लोगों को अवेयर करवाया जा सके रोड के नियमों के लिए। जैसे मान लेते हैं रेड लाइट से पहले एक जेब्रा लाइन होती है, तो अब नियम ये बनता है कि रेड लाइट जब आती है जेब्रा लाइन के पीछे यहाँ ऐसे खड़ा रहना चाहिए। जेब्रा लाइन का मतलब होता है ताकि कोई पैदल यात्री पार कर सके, इसलिए होता है ये वाला रास्ता। लेकिन बहुत सारे लोग होते हैं अनजाने में यहाँ खड़े हो जाते हैं, कभी इसके ऊपर ही खड़े रहते हैं। तो आप किसी शहर में जाते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप चंडीगढ़ में अगर आप ऐसा काम कर देते हैं तो आपका चालान ऑनलाइन ही आपके घर पहुंच जाएगा। जब नहीं पता तो आप सोचते रह जाएंगे कि ऐसा मेरे साथ में क्यों हो गया। वो हो इसलिए गया था कि आपने ये वाली बात पे ध्यान नहीं दिया था।
तो ऐसा आपको पता होना चाहिए गाड़ी चलाते समय कितनी स्पीड है, स्पीड के लिए क्या रोड के ऊपर सिंबल होते हैं, और स्पीड के अलावा स्पीड ब्रेकर के सिंबल्स क्या हैं, रुकने के सिंबल कहाँ हैं, किधर मुड़ने के सिंबल क्या कहाँ हैं। तो ये सब चीज़ें लोगों को अवेयर करवाई जाती है इस वीक के अंदर। तो 11 से 17 जनवरी तक ये वीक सेलिब्रेट करवाया जाएगा। मूलचंद शर्मा हरियाणा के परिवहन मंत्री है, जरूर याद रखना। कहाँ से जीते हुए हैं सर ये? ये बलरामगढ़ से जीते हुए हैं। हालांकि इनके पास में एक डिपार्टमेंट और भी है, वो कौन सा? खनन डिपार्टमेंट है, माइनिंग डिपार्टमेंट है। अवैध खनन को रोकने के लिए इन्होंने ही एक मोबाइल एप्लीकेशन स्टार्ट की थी, ई रवाना, ये भी याद रखना आप लोग। अच्छा, इसके अलावा याद रखना, वैसे ई रवाना पेपर में आ चुकी है पहले ये, और ये हरियाणा के चुनाव मंत्री भी है, ठीक है। हरियाणा के अंदर चुनाव मंत्री, इलेक्शन मिनिस्ट्री को हरियाणा में यही संभालते हैं। अच्छा, हरियाणा में चुनाव आयुक्त कौन है? धनपत सिंह है। तो ये सवाल भी अलग से पेपर में बन चुका है। और इनके पास में हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट भी है, उच्च शिक्षा वाला है। स्कूल शिक्षा तो कंवरपाल जी के पास में, लेकिन हायर एजुकेशन इनके पास में है। तो सड़क पे होने वाली जितनी भी दुर्घटना है उनमें कमी कैसे लाई जा सकती है, ताकि लोगों को बताया जा सके कि या, किस तरीके से सड़क पे साधन चलाना चाहिए या नियमों का पालन करना चाहिए, लापरवाह जो है ना वो ना हो ताकि ड्राइवर। अभी आजकल एक बहुत बड़ा मामला चल रहा है ना, मैंने इस पर एक शॉर्ट वीडियो बना के बताया भी था, हिट एंड रन का केस चल रहा है। हिट एंड रन का <clears throat> जो नए मामले अभी नए कानून आए हैं, आपको पता है आईपीसी के बहुत सारी धाराएं वगैरह बदल दी गई है। इस पे मैंने एक अलग से सेशन कर रखा है, आप अगर नहीं देखा है तो देख सकते हैं। तो हिट एंड रन का मतलब क्या होता है? देखो क्या होता है कि एक तो होती है गैर इरादा या गैर इरादतन हत्या। गैर इरादतन हत्या का मतलब क्या होता है? ये दो तरीके से होती है। एक तो आपने किसी को, आप मतलब गैर इरादन का मतलब है कि आप अपने घर से गाड़ी लेके चले, अब फॉर एग्जांपल मैं बाइक चला रहा हूँ, मैं कार चला रहा हूँ, बस चला रहा हूँ, ठीक है ना। तो अभी मेरा कोई इंटेंशन ये थोड़ा ना होगा कि सामने कोई आएगा मैं उसको मार दूंगा, ऐसा थोड़ा ना होता है। मेरा इंटेंशन तो कुछ है नहीं, लेकिन हो सकता है कि बाय मिस्टेक कुछ ऐसा हुआ कि किसी के साथ में एक्सीडेंट हुआ, तो उसमें दो केस होते हैं। एक तो सामने वाले आ, का जो एक्सीडेंट हुआ होते ही मैं उसको हॉस्पिटल ले गया पहले एक घंटे में, जो पहला एक घंटा होता है ना एक्चुअली, उसको कहा करते हैं गोल्डन आवर, वो गोल्डन आवर कहलाता है एक्चुअली, और उसके जीवन का। तो गोल्डन आवर में अगर उसमें ले गया हॉस्पिटल में उसी टाइम पे, भागा नहीं वहाँ से, तो अब क्या है कि घायल होने, अब डिपेंड करता है सामने वाले पे, अगर वो हो सकता है कि इसके लिए केस करना चाहता है तो उसके चलते वो क्या है कि आ, केस किया भी जा सकता है, हो सकता है सज़ा भी माफ़ी हो जाए, या मतलब नियम क्या है, नियम ये है कि हिट किया है अगर आपने किसी आ, आ, पे किसी को भी हिट किया है तो अब नियम पहले साल दो साल की सज़ा होती थी, लेकिन अब क्या है, अब ये दस साल तक की सज़ा हो सकती है, और मैक्सिमम है दस साल की, सात साल से दस साल के बीच में हो सकती है वैसे, और इस पर जुर्माना सात लाख का है, पक्का है ये दस साल तक की सज़ा है और सात लाख रुपए का जुर्माना कर दिया गया है अब इसमें।
एक केस ये होगा कि आप किसी को टक्कर करी और आप भाग ही गए, हिट एंड रन, इस केस में तो ये होना पक्का निश्चित है। इस केस में तो हो सकता है सज़ा माफ़ हो जाए या कम हो जाए, तो कुछ ऐसा नियम कर दिया गया। अब आप कहोगे सर ये ट्रक ड्राइवर रोड पे हड़ताल क्यों कर रहे हैं? देखो ऐसा होता है, कभी भी आपने नोटिस किया होगा जब कोई भी रोड के ऊपर एक्सीडेंट होता है ना, तो गलती हमेशा बड़े वाले की मानी जाती है, भले ही हो या ना हो। जैसे आपने कभी घर पे भी फील किया होगा, आप अगर बड़े हैं घर पे तो आपको ये बात बहुत जल्दी समझ में आ जाएगी। जैसे आपने आ, मेरे साथ में मैं बताता हूँ, जैसे मैं हूँ और मेरी एक बहन है, तो मेरी बहन मुझसे छोटी है और मैं बड़ा हूँ, ठीक है। तो कभी भी छोटी मोटी कोई गलती हो जाती है, मतलब हो जाती थी, अब तो खैर क्या, पर बचपन से थोड़ा बहुत याद आ रहा है, या अभी भी खैर कह सकते हैं नो डाउट। तो आ, मतलब गलती मेरी ही होती है अल्टीमेटली, <laughs> ठीक है, कि गलती हाँ भाई इसी ने की होगी, यहाँ कोई गलती का कोई लॉजिक ही नहीं है। छोटों का मतलब गलती मानते नहीं है। रोड पे भी यही लॉजिक आता है सेम, कि मान लेते हैं कि एक कार वाला है और एक साथ के साथ ट्रक वाला है, ठीक है ना, कार और ट्रक वाला है, गलती सारी कार वाले की है, लेकिन ट्रक के साथ टक्कर हुई तो अल्टीमेट जो है ना सज़ा किसको होगी? सज़ा ट्रक वाले को ही होगी, या जो भी जुर्माना फाइन देना पड़ा ट्रक वाले को देना पड़ेगा। कोई बाइक वाला है, बाइक वाला आपको पता है आजकल मैंने देखे हैं बहुत लोगों को हीरो बनते वैसे जुम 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 करके ऐसे सांप की तरह बाइक चलाते हैं। अब ट्रक के नीचे आ जाएंगे तो जुम जुम तो निकल जाएगी, पता ही है कि कहाँ, मतलब ट्रक के टायर जितना ही तो होता है बाइक। अब गलती फिर भी किसकी मानी जाएगी? ट्रक की मानी जाएगी। तो अब पहले क्या होता था, पहले इस केस में जो सज़ा थी वो लगभग दो साल की थी, और इस ये जमानती धारा भी लगती थी इस पे। जमानती धारा का मतलब है कि आप पकड़े गए हो तो आपको जमानत मिल जाती थी तुरंत। लेकिन अब ऐसा नहीं किया गया, अब इसको बड़ा सख्त बना दिया गया। सख्त क्यों बनाया गया? क्योंकि मामला एक बहुत चल रहा था हिट एंड रन का। हिट एंड रन का मतलब है ट्रक वाले के साथ में किसी की टक्कर हुई, टक्कर होते ही वो ट्रक वाला ट्रक को वहीं छोड़ के भाग जाता था। सर भागता क्यों था? रुक जाना चाहिए भाई। भागता इसलिए था वो कि वहाँ पे भीड़ इकट्ठी होती थी और भीड़ इकट्ठे होते ही उसको इतना पीटती थी कि पीट पीट के उस ट्रक ड्राइवर को मार देती थी। सर भीड़ क्यों पीटती थी? क्योंकि भीड़ को पता था कि इसको अगर कोर्ट में ले भी गए तो कितना सज़ा होगी इसकी, दो साल की सज़ा होगी, हद से हद उसको जमानत मिल जाएगी, तो वैसे ही कोई दिक्कत ही नहीं है, पता नहीं कब उसका फैसला आए, क्या आए क्या नहीं आए, जमानत मिल गई तो क्या ही मतलब रह गया। इसलिए भीड़ सोचती थी कि चलो इसको अभी यहाँ पे ही सज़ा सुना देते हैं, इतनी भीड़ के अंदर सबने पीट पीट के मार दिया है तो कब किसका नाम आएगा, तो सारे बस एक आधे लात मुक्के गुस्से आते, ऐसे करके आदमी का तो ये बिल्कुल कीमा बना देते थे। इस चक्कर में ट्रक ड्राइवर क्या करता था, उसको ट्रक को छोड़ा और भाग गया। हालांकि पकड़ना तय है, ऐसा नहीं कि वो पकड़ा नहीं जाएगा, ट्रक तो वहीं खड़ा है ना, पकड़ा तो जाएगा भी, ट्रक का ड्राइवर कौन था। तो पहले तो दो ही साल की सजा थी, अब क्या है, अब सात, उसको दस साल तक की सजा, सात लाख का जुर्माना। अब ड्राइवर कह रहे हैं कि यार देखो ऐसा है कि हमारी तनख्वाह तो होती है दस हज़ार पंद्रह हज़ार, ठीक है ना, इतनी तनख्वाह के अंदर तुम हमसे दस सात लाख का जुर्माना लोगे, पूरी ज़िंदगी में हम इकट्ठा नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है ना, ये घर खर्चे में निकलते जा रहे हैं, हमने इकट्ठे पैसे नहीं देखे सात लाख। एक ट्रक ड्राइवर का बयान सुना मैंने, यही कह रहा था कि मैंने एक साथ सात लाख इकट्ठे होते देखे ही नहीं है, मेरे तो घर खर्चे में निकलने जा रहे हैं दस पंद्रह बीस हज़ार जो भी मेरे को मिल रहे हैं, तो आप सात लाख जुर्माना मांग रहे हो। दूसरी बात, इतनी सज़ा कड़े नियम, कहते सज़ा जरूरी थोड़ी ना गलती हमारी होगी, गलती तो इसकी भी होगी, तो आप इतने अच्छा रोड सिस्टम बनाओ, उस पर कैमरा लगाओ और करो, या इसमें थोड़ा लीनियंसी बरतो। सरकार कह रही है हम लीनियंसी कर रहे हैं ना, तुम किसी के साथ में टक्कर लगी है, तुम अगर उसको हॉस्पिटल में ले गए तो हो सकता है सज़ा कम हो जाएगी। कहते हैं हॉस्पिटल में तो हम तब लेके जाएं तब हम ट्रक से नीचे उतरते ही तो हमें भीड़ हमारा कीमा बना देगी। तो ये एक अपने आप में मामला, इसके लिए ट्रक ड्राइवर जो ना प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब अपनी अपनी जगह पे दोनों ही सही है, सरकार भी सही है, ट्रक ड्राइवर भी सही है। वैसे आपका क्या मत है इसमें, आप भी बुद्धिजीवी हो, लिखना कमेंट में इसके बारे में। हरियाणा में कहां पर यूनो मिंडा लिमिटेड 1100 करोड़ रुपए के निवेश के साथ अपना मेगा प्रोजेक्ट लगाएगी? तो 1100 करोड़ रुपए के साथ में अपना मेगा प्रोजेक्ट लगाने वाली है, कहां पे ये लगाने वाली? खरखोदा में। अब खरखोदा भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पता है ये कहाँ पे पड़ता है, ये पड़ता है जी सोनीपत के अंदर पड़ता है। अभी रिसेंटली हरियाणा उद्यम प्रोत्साहन बोर्ड की सोलहवीं बैठक हुई थी, उसके दौरान यूनो मिंडा लिमिटेड है उसमें मेगा प्रोजेक्ट लगभग चौरानवे पॉइंट तीन दो एकड़ भूमि को आवंटित किया गया है। और इसके लिए आपको पता है सुजुकी मोटरसाइकिल की ऑलरेडी यहाँ पे आईएमटी खरखोदा में फैक्ट्री लगी रही है 900 एकड़ में। उसको खरखोदा में 2000 करोड़ रुपए के निवेश के साथ में मेगा प्लांट बनाने के लिए प्रस्ताव दिया है, ठीक है ना। आईएमटी खरखोदा इस सुजुकी को भी और इनके लिए भी हो ही गया लगभग प्रस्ताव ये। बहुत सारे लोगों को यहाँ पे रोजगार मिलेगा। हरियाणा में वैसे पानीपत में रिफाइनरी के पास 14 एकड़ भूमि आवंटित की गई है हरियाणा राज्य औद्योगिक और अवसंरचना विकास निगम के द्वारा यूफ्लेक्स लिमिटेड कंपनी को। ये कंपनी लगभग 600 करोड़ रुपए का निवेश करने वाली है, स्थानीय युवाओं को यहाँ पे रोजगार अगेन मिलेगा। मतलब हरियाणा का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है ना धीरे धीरे बढ़ रहा है, बहुत ही अच्छी बात है बल्कि ये देखा जाए तो, ठीक है। और इसके अलावा जो ना यूनो मिंडा लिमिटेड भी लगभग 1100 करोड़ रुपए के निवेश के साथ में अपना मेगा प्रोजेक्ट स्टार्ट करने वाली है। इससे हरियाणा में और अच्छा सा जो है ना डेवलपमेंट आएगा, डेवलपमेंट के साथ साथ जो है ना रोजगार भी मिलेगा लोकल लोगों को। ये सवाल भी बेहद इंपॉर्टेंट है। हरियाणा में लिंगानुपात कितना है वैसे वर्तमान में? तो वर्तमान लिंगानुपात 916 है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा 916 लिंगानुपात है वर्तमान में हरियाणा का अभी के लिए, ठीक है ना। 916 हो गया 2023 का ये पिछले साल हालांकि 917 था, इस बार 2023 का आंकड़ा आया है तो उसमें 916 है। हालांकि 2011 के मामले में हम सुधरे हैं, हरियाणा का लिंगानुपात अब 13 साल बाद सैंतालीस अंक बढ़ के 916 पे पहुंचा है। 11 में 869 था जो कि पूरे भारत में सबसे कम था।
और इसकी वजह, ये बढ़ने की वजह 22 जनवरी, ठीक है ना, फरवरी नहीं, माफ करना, 22 जनवरी 2015 को पानीपत के अंदर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान स्टार्ट किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ में माधुरी दीक्षित के साथ परिणीति चोपड़ा के साथ मुख्यमंत्री और महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अधीन ये आता है। तो वहाँ पे इस योजना ने बहुत काम किया, हालांकि पूरे हरियाणा में भी। जैसे 2014 में हरियाणा का लिंगानुपात आठ सौ इकहत्तर हुआ, 15 में छिहत्तर, 16 में 900 पार हो गया था, लगभग 900 हो गया था, 17 में पार हो गया था, 18 में फिर 8 7 9 का आंकड़ा निकलने को देखने को मिला था, 19 में 14 हो गया। और इसके बाद में जो लगातार देखने को मिल रहा है अप एंड डाउन, जैसे पिछले साल का आंकड़ा 917 था और इस मतलब पिछले पिछले से पिछले साल और 23 का 916 रहा है आपका। सबसे ज़्यादा लिंगानुपात वर्तमान हरियाणा का है 946। आप यही आंकड़ा याद कर लेना, वैसे तो हर महीने आंकड़े आते हैं ये वाले। अब आपके किसी पेपर में क्वेश्चन आएगा तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला। और रोहतक का सबसे कम है हरियाणा में आठ सौ तिरासी है, ये ध्यान रखना आप लोग। और इसके साथ साथ पानीपत का याद कर सकते हो, जहाँ से योजना स्टार्ट हुई थी वो 920, और बाकी अपने अपने ज़िले का भी याद कर लेना, जो जो ज़िला है उसका। जैसे फॉर एग्जांपल आप गुरुग्राम के हैं तो आप 928 याद कर लेना, आप हिसार के हैं तो 914 याद कर लेना, ठीक है। और इस अभियान की जब शुरुआत हुई थी तब पानीपत का लिंगानुपात सात सौ तिरानवे था। कन्या भ्रूण हत्या या लिंग जांच के लिए बदनाम था ये वाला जिला पहले, लेकिन अब सुधार हुआ है इसका और 2023 में इसका कितना आ गया है, 920 आ चुका है ये, ठीक है। और हालांकि 2022 में जो है ना पानीपत का 924 था, लेकिन इस बार 920 लिंगानुपात है। रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन लिमिटेड ने रेल विकास निगम लिमिटेड के साथ कितने करोड़ रुपए का हाल ही में समझौता किया है? तो इनके साथ पैंतीस हजार करोड़ का टोटल समझौता किया है ये आरईसी लिमिटेड ने अगले पाँच सालों के लिए मल्टी मॉडल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए पैंतीस हजार करोड़ रुपए का रेल विकास निगम लिमिटेड के साथ समझौता किया है अभी हाल ही में। इससे क्या है, रेल इंफ्रास्ट्रक्चर परियोजनाएं, सड़क बंदरगाह, मेट्रो परियोजनाएं, ये सारी चीज़ें जो है ना बनाई जाएगी आरवीएनएल द्वारा निष्पादित की जाने वाली मल्टी मॉडल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए ये सारी चीज़ें हैं, उनके अंदर आपकी बढ़ोतरी आएगी। एक्चुअली आरईसी लिमिटेड जो है ना ये इलेक्ट्रिसिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है, इसके लिए एक्चुअली वित्तीय समाधान देने का काम करती है। इलेक्ट्रिक व्हीकल है, बैटरी स्टोरेज है, ग्रीन हाइड्रोजन है, रिन्यूएबल एनर्जी है, या एक्सप्रेस या जो आपके जितने भी सड़कें हैं, नॉर्मल हाईवे है, मेट्रो है, हवाई अड्डे हैं, इनमें सब के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर या स्टील रिफाइनरी जैसे इलेक्ट्रोमैकेनिकल काम है, ये इस आरईसी लिमिटेड के द्वारा करवाए गए हैं या करवाए जाते हैं। आरईसी लिमिटेड विवेक कुमार देव देवांगन जो है इसके सीएमडी है, हेडक्वार्टर हरियाणा के गुरुग्राम में, स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी इसकी। इसी के साथ ये सेशन समाप्त होता है। आपके लिए सवाल है कि हरियाणा के किस विभाग ने common national common mobility card launch किया है, बताइएगा इसके बारे में विस्तार से। हंसते मुस्कुराते जरूर रहना। राधे राधे जी।